मैं गीत दिक्षित कि कलेक्टर कमिशनर कॉनफरेंस आज जसु शासन और सुराज अभयान पर बात माफियाओं के एक्षिन पर होगी तो वहीं कैपरेट की बैटक आश्राम 6 बजे होनी है तो गिर्जी अगर इस बैटक को देखा जाए तो आज कई सारे मुद्बबर जो है इस कलेक्टर कमिशनर कॉनफरेंस को कर सकते हैं बात होने वाली है और क्या कुछ मुद्बर उसमें रहेंगे कॉनफरेंस के माद्यायं से सीदा सस्टेन रहता है कि कि किसी तरह की हीलाओ वाली वे वह व स्था के मामले में नहीं बरदास्की जाएगी और उसके लगतार शिकायत आती हो अगर उस शिकायत के माद्यान से कोई नञाकरन नहीं होता है सबसे बड़ी बात ये हैं कि आज जो कलेक्टर कमिशनर कान्फरंस होनी है वो सुशाशन और सुषाज अवियान को लेकर जादा फोकस रहेगी और इस अवियान के तहट स्वाभाविक तोर से अनन्या मान कर चलिएगा कि मैं जो बात कहरा हूँ कि सरकारी रोजनाओ का लाब आम जिन को मिल पा रहा है कि नहीं गरीब को मिल पा रहा है कि और नारी के स्वाभी मान की रक्षा प्रदेश में हो पारी नहीं है सबसे बड़ी बात यही है और यही वो कारण है कि मुख्यमंदरी आज मुझे लगता है कि एक्शन मौड में होंगे और एक्शन मौड में होते हुए कलेक्टर हों चाए कमिशनर हों चाए आईजी हो चाए एस बी हों उन से जमीनी हकीकत को जानेंगे हमारे साथ रवी वतीज जो चुके हैं सोन लाइन बजर की वरिश पत्रकार है रवी वतीजी आप समझना चाहेंगे कि आज इस कमिशनर कालेक्टर कॉन्फरेंस में कई सारे मुद्वी होने वाले हैं ऐसे में सुशातन और सुराज भी एक मुदा है इसके अलावा इसे और किस तरी के देखा जाएं पर इसके अलावा प्रदेश में हादी बास्यों के ऊपर कुछ घटना है जो हुई है उसको लेके लाइन अडर को लेके आई जी और एसपी से बातचीत हो जाएगी कि नीमच और खरगोर्न में जिस तरी की घटना है आई इसकी पुल्रा वरत्ती ना हो इसकी रुक्तरम के लिए निर्देश मुझे लगता है कि मुक्वंद्री पुलिस अदीकारियों को देंगे क्योंकि इसकी घटना है जो बाते में सब्सक्रूर दल के लिए परेशानी सादा करने वाली होती है तो सब्सक्राइब पर एक तो कलेस्टर कमिशनल कांट्रेस नहीं बुद्धों पर जो सब्सक्रा होना है जैसर गीजी ने भी कहा कि सराज और सुसासन को लेके सरकार बहुत गंवीर नजर आ रही है तीन दिन पहले मुक्वंद्री जीने कहा भी कि रस्टाचार के मामले में जीरो टॉलरेंस नीती अपनाएंगे और अब जो प्रदान मंत्री ने जो कहा है कि ना खाऊंगा ना खाने दूँगा वो भी इसी राया पर चलने की कोस्तित करेंगे तो निश्चत तोर पर यही संदेश जो है अब बो प्रसासन का अधिकारियों को दिये जाएंगे इसके अलावा साम को जब कैमिलेट बैठा कोगी तो मंत्रीयों को भी जो अब यहान है उसकी जिम्मेदारी जिलेवारता की जाएगी इसके अलावा उनको भी निर्देश दिये जाएंगे अब भी बत्ते समल जाएंगे क्योंकि अब दो साल का समय बचा है उप चुनाओं में इसकी परिच्छा हो जाना है अगर आंगे भी नहीं समले तो सिर्थ समस्चा है और ज़्यादा बढ़ेंगे पिछली दो कॉन्फरेंस की बात करूंगा मैं आपसे उच्छी समझना भी चाहूंगा पिछली दो कॉन्फरेंस में अगर आपको इसमरण हो तो सतना में करवाई हुई थी उसके बाद आपने देखा हुआ रतलाम में करवाई थी वहां के अधिकाजियों को हटा दिया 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 था लेकिन उसकी पहले से जानकारी मुक्यमंतरी पास रहती तो आज भी क्या ऐ फीड़ बैक में निरंटर ले रहा हुआ और आप यह मद सोचे हैं उनना मैदानी अपसरों को हमेसे ताकित भी किया है कि मुझे फीड़ बैक मिलते रहता है आप क्या करना है उसकी जानकारी पल-पल की जानकारी सरकार को होती है तो लिश्चे तो तो पार दिलो एसके जो अजयान जो लक्ष जो दिया गया उसकी क्या इस्थिती इसको ले कर भी सर्कार की निगा रहती है तो मिप्श्यो तोरपाल जहां पर ज्यादा करकर अधार को करना में पार देखेंगे खर दायों कर देखेंगे कि एक दिन पहले ही महीलावाली का मांदे गताला है olhar क्बच पिछले आज साल के दोराद लिए सब होते रहा है, आप चुबी सरकार सक्थ है, इसलिए सल जानगी रवाद थाने में करी 44 में लोगों के खिलाब F.I.R. दर्श की गई है, तो इसके देख के समझ जाना चाहिए कि सरकार के सेवा सक्थ है और अगर अगर अभी मैदानी अमला सतर्क नहीं हुआ, पिनिश्चे तोर पर उसे इसके पढ़ना भी मुगतने पढ़ेंगे। अबसर नाजाज साइदा उठा रहे हैं और क्या मुख्मिंतरी को इससे जादा सकते होना पड़ेगा, क्योंकि जो मैं पिछले दिनों से लगातार उनके ब्यवार को देख रहा हूँ, वो जहां सहरदार ताज रखते हैं, लेकिन लापर भाई के मामलें बहुत कठोर भी है ऐसे में अधिकारियों को सुधारने के और क्या संदेज दिया सकते हैं? ये देखा गया, ये बेहारी कड़वा सच है, तो इस कड़वे सच को आपको सुधार करना पड़ेगा, जब तक आप इस दिवस्ता दुरूस नहीं करते हैं, आप उपर इस तपर वले ही कितना कुछ भी कहते रही है, समझते हैं कर मेरा परन होना नहीं अच्छा एक अंतिम सवाल है सर मेरा, सुशासन और सुराज को लेके भी आज बहुत महत्पून संबाद हो गया, खासकर उनका की सरकारी योजनाओं का लाग जमीनी हकीकत तो मिल रही हैं और आप और हम अच्छी तदिगी जानते हैं, चुकिए आप और हम खबरों से रात कारवाही करते हैं, इस सुराज और सुशाशन के माध्यम से, जहां सरकारी योजनाओं का लाब लेंगे, हीला हवाली की जानकारी स्वाभावी क्टोर से मिलेगी, ऐसे में क्या लगता है कि वही कठोरतम शिवराद देखने को मिलेंगे आज़? आनकि की जानके पर देखने की बात हैं, जो अन्होंने दिल्ली में बैट के पूरे देश की ववस्ता को आन-लाइन सिस्टम जोड़ा है, चाहे वो हित्गराईों के खातों से पैसा डालने वाली बात हो, या दूसरी अन्योजनाओं का लाब पहुंचाने की बात है, पूरी निगरानी है, पूरा सिस्टम उन्होंने जो डवलब करा है तो जो आए पर चलने के साथ आए